नवरात्रों में ऐसा विशेष क्या किया जाए जिससे मां भगवती आप पर सदा प्रसन्न रहें और मां भगवती की असीम कृपा आप सब पर सदैव बनी रहे। 26 सितंबर से प्रारंभ होने जा रहे आज हम नवरात्रों के बारे में बात करेंगे। 4 अक्टूबर को नवमी है। इन 9 दिनों के अवसर में ऐसा विशेष क्या किया जाए जिससे मां भगवती आप पर सदा प्रसन्न रहें और मां भगवती का जो है शुभ आशीर्वाद सदा आपके साथ बना रहे। आज हम इन्हीं विषय पर बात करने वाले हैं। इसमें विषय हमारा क्या क्या रहने वाला है, ज्योत कैसे जलाएं और ज्योत को प्रज्वलित करते समय किस प्रकार की हम सावधानियां रखें, क्या प्रज्वलित ज्योत के साथ में अन्य कौन सी ज्योत प्रज्वलित करनी आवश्यक है, कंजकाओं का पूजन प्रतिदिन किस प्रकार करना चाहिए और किस आधार पर करना चाहिए, मां भगवती को किस प्रकार का भोजन लगाना, भोजन करवाना चाहिए, भोग लगाना चाहिए। तो आज के हमारे ये विषय रहने वाले हैं। मैं अंशुमन शर्मा आप सबका आपके अपने चैनल ज्योतिष साधना केंद्र यूट्यूब पर स्वागत करता हूं और जय गौ माता की, जय भारत माता की। आप सदा प्रसन्न रहें ऐसी मां भगवती से याचना करता हूं। आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा निवेदन, यदि आप हमारे इस वीडियो क्लिप को सोशल मीडिया के किसी भी माध्यम से आप देख रहे हैं तो आप हमारा पूरा जो इस वीडियो को आपके अपने चैनल ज्योतिष साधना केंद्र यूट्यूब पर देख सकते हैं। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जानकारी कैसे लगी है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं मां भगवती को प्रसन्न करने के रास्ते पर। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 26 सितंबर से प्रारंभ होने जा रहे नवरात्रों का शुभ सुंदर अवसर कुछ ही दिनों में आने वाला है। तो उसमें सुबह जो ज्योत का समय, शुभ समय, सबसे सुंदर समय रहेगा सूर्य उदय के साथ में। उसी समय आप खेतरी भी बीत सकते हैं और ज्योत को प्रज्वलित कर सकते हैं। कुछ लोग अखंड ज्योत घर में प्रज्वलित करते हैं, कुछ नहीं करते हैं। दोनों के लिए बताने जा रहे हैं, बड़ा ही इसका शुभ फल आपको प्राप्त होगा। पहले बात करते हैं उनके बारे में जो अखंड ज्योत को प्रज्वलित करते हैं। तो आप सबसे निवेदन है कि आप साथ में भैरव जी का दीवा जरूर प्रज्वलित करिएगा। दीवे का मुख दक्षिण में रखिएगा और भैरव जी की ज्योत जो है हमेशा लेटी हुई होती है और जो मां भगवती की ज्योत है वो अखंड होती है। दूसरा इसमें विशेष क्या है कि आप दोनों ज्योतों के बीच में दूरी जरूर रखिएगा, एक साथ मिलाकर ज्योतों को प्रज्वलित नहीं कीजिएगा और एक ही चिमटी से ज्योत को ऊपर नीचे मत कीजिएगा, दोनों में अलग-अलग चिमटियों का यूज कीजिएगा। साथ में जब भी आप ज्योत को ऊपर करते हैं, जब उस पर फूल आ जाता है तो पहले मां भगवती से क्षमा याचना कीजिएगा, फिर आप ज्योत को ऊपर कीजिएगा। ऐसे ही आप भैरव जी में कीजिएगा। जब भी आप भैरव जी की ज्योत को करते हैं विशेष सावधानी जरूर रखिएगा।
दूसरा दोस्तों, जो घर में जोत प्रज्वलित नहीं कर सकते, अखंड जोत जो लोग नहीं जलाते हैं, उनके लिए विशेष क्या है कि वो सुबह शाम मां भगवती की जोत को श्रद्धा के साथ, क्योंकि जो आपको सामर्थ्य मां भगवती ने दी है उसी के आधार पर आपकी जितनी सामर्थ्य है, तो यदि आप तन मन धन से समर्पण करके अपने आप को मां भगवती को यदि सुबह शाम भी आप एक जोत लगाते और साथ में भैरव जी का दीवा भी प्रज्वलित करते हैं तो माँ आपको वैसा ही फल प्रदान करने वाली हैं। तो ये, ये तो था हमारा 9 दिन का कि 9 दिन ऐसे ही आप प्रतिदिन ऐसे कीजिएगा। ये तो था हमारा विषय जोत को लेके। अब हम बात करने वाले हैं कंजकाओं के पूजन को लेके। दोस्तों, प्रतिदिन कंजकाओं का पूजन का बहुत ही अद्भुत महत्व है। यदि आप प्रतिदिन ढाई वर्ष से ऊपर और 10 वर्ष के बीच में, इससे नीचे की कन्या का पूजन का कोई महत्व नहीं है, और इससे ऊपर की कन्या का, यदि आयु में इससे 10 वर्ष से ऊपर की कोई कन्या है तो उसका भी कोई महत्व नहीं है। वैसे हमें सम्मान सबका करना चाहिए, यदि घर में आ जाती हैं तो आदर सम्मान सबका करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि वो उम्र से ज़्यादा आगे तो उसका आप आदर सम्मान नहीं करें, उसको भी भोजन करवाइएगा। तो ढाई वर्ष से ऊपर की कन्या के पैर धुलाकर, हाथ पर मूली बांधकर और तिलक लगाकर आदर सम्मान के साथ पीठे का और आंवले का विशेष महत्व है। फल में आप पीठा और जो है सेब भी आप इसमें यूज कर सकते हो, और अनार बहुत ही अद्भुत है। यदि आप 9 दिन के अवसर में प्रतिदिन कन्या को अनार का, पीठे का और आंवले का फल यदि आप भेंट करते हैं तो दोस्तों इससे अद्भुत आपके लिए और कुछ नहीं हो सकता मां भगवती को प्रसन्न करने के लिए। और कुछ दक्षिणा के साथ आप प्रतिदिन कन्या का पूजन कीजिएगा। मां भगवती को प्रसन्न करने के लिए प्रतिदिन, जैसे कि पहले दिन प्रथमम शैलपुत्री, द्वितीयम ब्रह्मचारिणी, तो पहले दिन शैलपुत्री का, दूसरे दिन ब्रह्मचारिणी का, तृतीयम चंद्र घंटे, तो ऐसे प्रतिदिन जो जो माँ का पूजन, जिन दिन 9 दिनों में 9 देवियों का पूजन किया जाता है, उसी के आधार पर उसी स्वरूप को देखते हुए आप जो है उन कंजकाओं में माँ का स्वरूप देखकर माँ भगवती का पूजन कीजिएगा। और माँ भगवती को प्रतिदिन यदि आप लौंग से, इलायची से मिश्रित करके यदि आप प्रतिदिन माँ भगवती को दूध का भोग लगाते हैं तो ये बड़ा ही अद्भुत है। और उस दूध को यदि सुबह आप प्रसाद के रूप में ग्रहण करते हैं तो ये किसी अमृत से कम नहीं होने वाला है। प्रतिदिन ऐसा ही रखिएगा आप और मन को शांत रखिएगा। यदि आप किसी मंत्र उच्चारण करना चाहते हैं तो बड़ा अद्भुत मंत्र मैं आपको बताना चाहूंगा, ओम दुख दुर्गाय नमः, कि हे दुखों को हरने वाली मां भगवती आपको मेरा नमस्कार है। तो प्रतिदिन आप इस मंत्र का उच्चारण यथाशक्ति आप माँ के सामने या आप माँ का स्वरूप अंतरात्मा के अंतरात्मा में बिठा कर कीजिएगा तो माँ अद्भुत कृपा आपके ऊपर करेगी।
तो डेली क्षमा याचना मां भगवती के सामने जरूर कीजिएगा कि माँ मैं किसी कोई वस्तु आपको योग्य, आपको अर्पण करने योग्य नहीं हूँ, मेरी कोई सामर्थ्य नहीं है, मुझमें कोई आपके बिना मेरा ये शरीर, ये आत्मा, ये सांसें कुछ भी नहीं है। आप हो तो मैं हूँ, आपके साथ ही मेरा जीवन है, आप सदा मुझ पर अपनी असीम कृपा बना कर रखेगा। हम कोशिश करेंगे एक क्षमा याचना माँ का अद्भुत जो है दुर्गा सप्तमी में, सप्तशती में उसमें वर्णन दिया गया है, उसको आप तक पहुंचाने का पहले नवरात्रि तक। तो आप उस क्षमा याचना को भी डेली एक बार आप जो है माँ भगवती के सामने बैठकर जरूर माँ भगवती से क्षमा याचना कीजिएगा। तो दोस्तों ये था हमारा जो है माँ भगवती को प्रसन्न करने का एक अद्भुत प्रयोग। एक प्रयोग और मैं आपको इसमें बताना चाहूंगा, प्रतिदिन माँ भगवती को नारियल की भेंट, नारियल की भेंट अर्पण कर सकते हैं कि माँ के सामने नारियल को तोड़कर वो जल जो है माँ भगवती को अर्पण कर सकते हैं। ये भी एक अद्भुत रहेगा जिससे माँ भगवती आप पर सदैव प्रसन्न रहेगी। तो ये था हमारा माँ भगवती को प्रसन्न करने का एक छोटा सा माध्यम आप तक पहुँचाने का। और दोस्तों फिर किसी नए विषय पर आप लोगों के समक्ष जल्द से जल्द आएंगे। तब तक के लिए जय गौ माता की, जय भारत माता की। बेजुबानों की रक्षा कीजिएगा और उनके लिए कुछ ना कुछ छोटा मोटा प्रयास जरूर करते रहिएगा। जय भारत माता की। और कमेंट में जय गौ माता की जरूर लिखिएगा।